So welcome back to our channel guys. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने फोन से Mantra Device ko connect kaise kar सकते हो। जैसे कि आप लोग यहां पे देख सकते हो कि मैंने जो है इस फोन में लगा दिया है Mantra Device की केबल, बट ये इसमें कनेक्ट नहीं हो रहा है। तो आप लोग इसको कनेक्ट कैसे कर सकते हो? तो सबसे पहले तो आपको क्या करना होगा, आपको चले जाना होगा अपने फोन के प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर को आप अपने फोन के जस्ट यहां से कर लीजिएगा ओपन। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको यहां से एक ऐप डाउनलोड करना होगा मंत्रा का, MantraRdservice। ऐसे करके दोस्तों इस ऐप का नाम है। आपको इस ऐप को डाउनलोड कर लेना होगा अपने डिवाइस को कनेक्ट करने के लिए। तो आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, मेरे में ऑलरेडी डाउनलोडेड है तो मैं इसको कर लेता हूं यहां से जस्ट ओपन। आप डाउनलोड करके जस्ट ओपन कर लीजिएगा। आप इसको जैसे ही ओपन करते हो जाएगा, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि मेरे Mantra Device का जो स्टेटस है मुझे यहाँ पे शो हो रहा है, जैसा कि आप लोग ऊपर देख सकते हो। मतलब कि इंटरनेट जो है अवेलेबल है। अगर आपका नेट ऑन नहीं रहेगा तो यहाँ पे शो हो जाएगा इंटरनेट not available, but मेरा जो नेट है वो ऑन है तो इसीलिए इंटरनेट अवेलेबल है। मतलब कि यहाँ पे एक ही दिक्कत आ रही है कि डिवाइस not connected, मतलब कि मेरा जो डिवाइस है वो कनेक्ट नहीं हुआ है। तो दोस्तों ऐसे आप इसमें चेक कर पाओगे कि आपका जो मंत्रा का डिवाइस है वो कनेक्ट हुआ है कि नहीं हुआ है। तो दोस्तों यहां से आप इसको चेक कर सकते हो। आप कैप्चर टेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे बता देगा डिवाइस not connected. तो इसको कनेक्ट करने के लिए आप चले जाइएगा अपने फोन के सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको चले जाना होगा यहाँ पे अदर्स नेटवर्क्स एंड कनेक्शन का। ये दोस्तों मेरा वीवो का Y20 phone है, इसलिए मेरे में इस तरह की सेटिंग है। आप में मिल जाएगी एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन, आप उस पर जस्ट क्लिक कर दीजिएगा। अब उस पर आप जैसे ही क्लिक करते हो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा OTG का, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो OTG को आपको यहाँ से कर देना है जस्ट ऑन, अपने फोन के OTG को आपको कर देना है जस्ट ऑन। आप उसको जैसे ही ऑन करते हो यहाँ पे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस हो जाएगा MantraRdservice का। आप इसको जस्ट यहाँ से कर दीजिएगा ओके। अब इसको आप जैसे ही ओके करते हो आप देख सकते हो कि आपकी जो Mantra Device है ये रेडी हो चुकी है दोस्तों। Device is ready to use, मतलब कि हमारी जो डिवाइस है वो कनेक्टेड हो चुकी है दोस्तों। जैसा कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे लिख के आ चुका है डिवाइस कनेक्टेड, मतलब कि हमारा जो मंत्रा का डिवाइस था वो कनेक्ट हो चुका है दोस्तों। आप यहाँ पे कैप्चर टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो हमारी जो डिवाइस है वो ऑन हो जाएगी दोस्तों। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कैप्चर टेक्स्ट करके मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूं, मतलब कि यहाँ पे फिंगरप्रिंट जो है वो सक्सेसफुली कैप्चर हो रहा है दोस्तों। जैसा कि आप लोग देख सकते हो Mantra Device जो है हमारे फोन से सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुकी है। तो दोस्तों ऐसे करके आप अपने Mantra Device को अपने फोन से कनेक्ट कर सकते हो। I hope आज की इस वीडियो में आपको काफी नॉलेज मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको इस चैनल पे मिलते रहते हैं। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you all.